अब इस आकृति को ध्यान से देखिए, ठीक है, यहाँ पे एक बना है स्क्वायर। पूछ रहा है सवाल में कि निम्नलिखित आकृति में कितने वर्ग हैं, वर्ग बताना है कितने हैं। तो एक तो ये समूचा पूरा का पूरा वर्ग आपके सामने दिखाई दे रहा है, ये टोटल वर्ग आपका पूरा बड़ा वाला। उसके बाद उसके बाद आपको ये छोटा सा वर्ग यहाँ पे दिख रहा होगा, दो, एक यहाँ पे तीन, एक यहाँ पे चार, एक यहाँ पे पाँच, तो टोटल पाँच वर्ग हो गए ना। तो पाँच वर्ग हो गए दोस्तों, तो एक और वर्ग छुपा है यहाँ पे, पाँच एक छः हो गया। इसके अलावा इसके अलावा आपको कोई और वर्ग दिखाई दे रहा है? तो दोस्तों यहाँ पे इसके बाद अगर ध्यान से देखिएगा तो आपको कोई भी वर्ग दिखाई नहीं देगा, यानी कि टोटल मिलाकर के इसमें छः वर्ग हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा जाएगा कि ऑप्शन नंबर सी, एक ये दो तीन चार और ये पूरा का पूरा एक पाँच और ये एक छः, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा। अगला सवाल ध्यान से देखिएगा, ठीक है। सवाल ये है कि चार है, ग्यारह है, तीस है, दो सौ उन्नीस है, एक सौ अट्ठाईस है, क्वेश्चन मार्क यहाँ पे दिया गया है। आपको बताना है कि यहाँ पे क्या होगा। तो हम क्या करेंगे दोस्तों कि चार में दो से गुणा कर देंगे तो कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा आठ प्लस तीन कर देंगे ग्यारह हो जाएगा। इसी तरह से यहाँ पे हम दो से गुणा करेंगे तो आपको बाईस हो जाएगा और यहाँ पे प्लस आठ करेंगे तो ये तीस हो जाएगा। और इसी सीक्वेंस में अगर हम यहाँ पे गुणा दो से करते हैं तो फिर ये दो सौ छप्पन हो जाएगा। ये तो ऑलरेडी ज़्यादा हो गया, दो सौ छप्पन में आप आप कुछ भी जोड़िएगा तो 219 तो नहीं आएगा ना, क्योंकि वो हमेशा 219 से ज़्यादा आएगा। तो ये सीक्वेंस यहाँ पे फेल हो गया। हम कुछ अलग ट्राई करेंगे, यहाँ पे स्क्वायर करके क्या करेंगे कि 16 हो गया, इसमें से 5 घटा देंगे, यहाँ पे स्क्वायर करेंगे 121 आ जाएगा, ये ऑलरेडी ज़्यादा है, 30 तो आएगा नहीं। तो कुछ डिफरेंट ट्राई करते हैं, आप ध्यान से समझिएगा, ठीक है, हम जो कहने वाले हैं। यहाँ पे जो फोर कैसे आया, फोर आया वन क्यू प्लस थ्री कर दिया, ठीक है, वन क्यू प्लस थ्री कर दिया। आगे क्या किया, यहाँ पे, यहाँ पे कर दिया टू क्यू प्लस थ्री, तो ये कितना हो गया आठ प्लस तीन ग्यारह। यहाँ पे कर दिया थ्री क्यू प्लस थ्री, यानी कि सत्ताईस प्लस तीन बराबर तीस हो गया। उसी टर्म में यहाँ पे कर दिया फोर क्यू प्लस थ्री, तो फोर क्यू होता है आपको चौंसठ, चौंसठ प्लस तीन सड़सठ हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन सी। अब यहाँ पे ट्राई कर लेते हैं, थोड़ा टेस्ट कर लेते हैं, तो फाइव क्यू प्लस थ्री करेंगे तो एक सौ पच्चीस प्लस तीन एक सौ अट्ठाईस हो जाएगा, और यहाँ पे सिक्स क्यू प्लस थ्री करेंगे तो दो सौ सोलह प्लस तीन दो सौ उन्नीस हो जाएगा, ठीक है। तो इसी तरह से Reasoning के सवाल बनते हैं दोस्तों, और आप भी ट्राई कीजिए, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना जरूर मत भूलिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए अब बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नए वीडियो के साथ, तब तक ले इजाजत।